Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. आगे बढ़ने से पहले हमारे आपसे प्रार्थना है, खर्म्या सोचें, आप Data Entry Operator यानि बाबू बनना चाहते हैं या Accountant. आप Tele का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं. यदि आप Accountant या विद्वान बनना चाहते हैं, तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोज को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें. वीडियोज को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं. पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा. टैली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज क्या ध्याय में हम बताएंगे टैली प्राइम में लेजर बनाना. इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको लिस्ट ओफ अकाउंट्स के बारे में बताया था. साथ ही ये भी बताया था कि टैली में इससे हमें लेजर बनाने और ट्रांजिक्शन रिकॉर्ड करने में किस फ्रकार से साहता मिलती है. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैली प्राइम में बनी हुई किसी कमपनी में लेजर किस तरह से बनाये जाते हैं. एक बात का ध्यान रखिए आपको सिर्फ वीडियो देखने से लाब नहीं होगा. यदि आप इस वीडियो का सही लाब लेना चाहते हैं, तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है, ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस ज़रूर करें. तो चलिए, शिरू करते हैं आज का अध्याए. हमने टैली में जो कमपनीज बनाई थी, उनमें से एक कमपनी यहाँ पर उपन है. कमपनी बनाना हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं. टैली में कमपनी क्रियेशन के बाद लेजर बनाना होते हैं, तो पहले हम आपको लेजर के बारे में बता देते हैं. आपने manual accounting की process में account यानी खाते के बारे में समझा था टैली में account को ही ledger नाम दिया गया है टैली में जब कोई company बनाते हैं तो उसमें हमें दो ledger cash और profit and loss account पहले से ही बने हुए मिलते हैं बाकि आपको अपनी आवश्यक्ता के अनुसार बनाना होते हैं माल लीजे हमने कोई व्यापार शुरू किया है तो हमें टैली में हिसाब रखने के लिए पहले कुछ ledgers बनाना होंगी जैसे कि व्यापार के लिए हम capital लाएंगे तो उसके लिए capital account किसी से उधार माल खरीदेंगे उधारन के लिए अशोक ट्रेडर से उधार माल खरीदेंगे तो उसका account बैंक में खाता खोलेंगे तो बैंक का account जो भी खरीद करेंगे उसके लिए purchase account जो माल बेचेंगे उसके लिए sales account हमने जो दुकान किराय पर ली है किराय के लिए rent account इत्यादी टैली में ledger बनाते समय हमें वो ledger किस group के अंतर आएगा ये निर्ने करके उस group को चुनना होता है वैसे तो हमने आपको पहले जो परिभाशाएं बताई हैं उस आधार पर आप ledger से संबंधित group का निर्ने स्वयम ही कर लेंगे पर कई बार ये निर्ने कर पाना मुश्किल होता है ऐसी इस्थिती में आप हमारी इससे पहले वाली वीडियो लिस्ट ओफ अकाउंट्स की मदद ले सकते हैं उसमें हमने बहुत ही सरल तरीके से group कैसे चुनना ये बताया है टैली में जैसे ही हम कोई company open करते हैं तो सबसे पहले gateway of tally की screen दिखाई पड़ती है और इसे हम टैली में जाने का main gate यानी मुख्य दर्वाजा भी कह सकते हैं यहां आपको अलग-अलग headings जैसे masters, transactions, utilities और reports दिखाई पड़ रहे हैं और इनके अंतरगत कुछ options भी दिखाई पड़ रहे हैं हमें के करके सभी options समझाएंगे सबसे पहले हम masters से शुरुबात करेंगे Masters में आप तीन options देख रहे हैं जिसमें सबसे पहला है create इसकी सहायता से आप tally में record रखने के लिए या कह सकते हैं record maintain करने के लिए जो भी masters ज़रूरी हैं उन्हें बना सकते हैं दूसरा है alter इसकी सहायता से आप अपनी company में जो masters बने हुए होंगे उनमें changes करना चाहें तो वो कर सकते हैं और तीसरा है chart of accounts इसकी सहायता से आप अपनी company में बने हुए masters को एक साथ देख सकते हैं यहां हम आपको एक महतुपून बात बता देए कि इन तीनों options पर हम go to की सहायता से भी जा सकते हैं go to के लिए या तो उस पर click करें या alter और g की इसको एक साथ press करें हम यहां पर mouse से click कर रहे हैं देखिए यह तेनों options क्रमशह, create master, alter master और chart of accounts के नाम से यहां पर दिखाई पड़ रहे हैं जब आप tally में कोई voucher entry कर रहे होते हैं या कोई report देख रहे हैं और उस दौरान यदि आप इन options का उप्योग करना चाहते हैं तो go to की सहायता से कर सकते हैं हम escape की press करके वापस पहले वाली screen पर आ गए हैं अब आगे बढ़ते हैं यहां पर create already highlighted है इसलिए हम enter press कर रहे हैं देखिए यहां पर तीन heading दिखाई पड़ रहे हैं accounting masters, inventory masters और statutory details और इनके अंतरगत कई प्रकार के masters के नाम दिखाई दे रहे हैं इनमें से आज हम ledger के बारे में बताएंगे तो देखते हैं टैली में ledgers किस प्रकार से बनाए जाते हैं आप जिस तरह का भी master बनाना चाहते हैं उसके नाम का पहला अक्षर यहां master creation के नीचे दिखाई दे रहे सर्च बॉक्स में टाइप करें जैसे हमने ledger के लिए L टाइप किया यह देखिए ledger highlight हो रहा है अब हम enter press कर रहे हैं यह देखिए ledger creation window आ गई है कोई भी व्यापार प्रारम्व करने के लिए सबसे पहले capital लाई जाती है तो पहले हम capital का ledger बनाएंगे चुंकि हमारे व्यापार का स्वामी एक व्यक्ति है इसलिए हम proprietors capital account के नाम से ledger बनाएंगे आप चाहें तो सिर्फ capital account के नाम से भी खाता खुल सकते हैं यदि हमारे व्यापार के एक से अधिक स्वामी होते यानि अगर हमारे partnership firm होती तो हम अपने partners के capital account बनाते समय उनके नाम के साथ खाता खुलते जैसे शाम्स capital account, अशोक्स capital account इत्यादी ledger creation window में सबसे उपर name के आगे हमें ledger का नाम लिखना होगा तो हमने यहाँ पर टाइप कर दिया है proprietors capital account अब enterprise करेंगे अलियाज वाले option को हम blank यानि खाली छोड़ रहे हैं इसको हम बाद में समझाएंगे आगे बढ़ने के लिए enterprise करें यहाँ under में पहले से ही capital account group दिखाई पढ़ रहा है वो इसलिए क्योंकि टैली को मालूम है कि जब कोई व्यापार आरंभ होता है तो सबसे पहले व्यापार के स्वामी को व्यापार में capital लगानी होती है और उसके लिए टैली में capital account बनाना होता है और यह account capital account group के अंतरगत ही बनेगा यही कारण है कि जब टैली में हम पहला लेजर बनाने जाते हैं तो under में capital account group ही दिखाई पढ़ता है हम इसे ही selected रहने दे रहे हैं और enter प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं अब enter की प्रेस करते हुए तब तक आगे बढ़ते जाएं जब तक accept विंडो ना आ जाएं यह देखिए accept विंडो आ गई है enter प्रेस करके ledger creation विंडो को accept कर लेते हैं यह देखिए ऐसा करते ही हमारा ledger बन गया है और अगला ledger बनाने के लिए ledger creation विंडो फिर से आ गई है अब हम अगला ledger हमारे supplier अशोक traders का बना रहे हैं इसके लिए यहाँ पर supplier का नाम लिख देंगे और अब enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे अब यहाँ under में हमें group select करना होगा देखें right side में list of groups दिखाई पड़ रही है हम जो ledger बना रहे हैं वो जिस group से संबंधित है वो हमें इस list में से चुनना होगा आप list of groups में ध्यान से groups के नाम देखें और यह निशित करें कि कौन सा group select करना है यहाँ हम supplier का ledger बना रहे हैं और जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि suppliers sundry creditors group में आते हैं तो अब यह निशित हो गया कि हमें sundry creditors group चुनना होगा इसे चुनने के लिए group के नाम का पहला अक्षर type करें जैसे हमने type किया s ऐसा करते ही इस अक्षर से शुरू होने वाले जितनी भी groups होंगे विस अभी एक साथ दिखाई पढ़ेंगे अब आप up या down arrow keys की सहायता से संबंधित group के नाम पर जाएं और enter press करें अब enter press करते हुए आगे बढ़ें यहां mailing details में देखे हमने supplier का जो नाम पहले type किया था वो आ रहा है अब यहां पर हम उसका पूरा पता type कर देते हैं अब enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे यहां पर state select करें और enter press करें यहां पर pin code डालें और control और A keys से इस window को accept कर लें अब हम अपने bank का ledger बना लेते हैं ledger creation window खुली हुई है इसमें name के आगे bank का नाम लिखें enter press करते हुए आगे बढ़ें यहां पर हमें group select करना होगा हम bank accounts group select कर रहे हैं आप चाहें तो यहां अपने bank account की पूरी details दे सकते हैं हम अपने bank account की पूरी details दे रहे हैं enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे अप यहां पर हमें bank की mailing details देना होगी इसके बाद enter press करते हुए आगे बढ़ें यहां end में opening balance लिखा हुआ है आए इसे समझ लेते हैं मा लीजिए कोई website किसी financial year की शुरुवात में या बीच में manual accounting बन करके tally में accounting शुरू कर देता है तो उसके manual accounting के जो भी closing balance होंगे वो tally के लिए opening balance हो जाएंगे और वे सभी balance उसे computer accounting शुरू करने के पहले legends बनाते समय अपने यहां पर opening balance में लिखना होंगे हमारा कोई opening balance नहीं है पर समझने के लिए यहां पर हमने 5000 लिख दिया है enterprise करते ही यहां उपर आपने जिस तरह का group select किया है उसके हिसाब से यहां DR या CR लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा इसको हम आगे समझेंगे आप चाहें तो इसमें अपनी जरूरत के हिसाब से परिवर्थन कर सकते हैं debit के लिए D type करें या फिर credit के लिए C type करें और enterprise करें हम इसको DR ही रहने दे रहे हैं इस window को accept करने के लिए control और A की इसको एक साथ प्रेस करें इस वीडियो में हमने आपको एक समय में एक लेजर बनाना सिखाया इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको multiple layers यानी एक साथ एक से अधिक layers बनाना सिखाएंगे साथी बताएंगे कि आपने जो layers बनाए हैं उन्हें groups के साथ कैसे देख सकते हैं कर दो कर दो